हरदोई में दो पक्षों में मारपीट के बाद युवक की मौत की खबर है। दो पक्षों में मारपीट के बाद युवक की मौत की खबर हरदोई से है, जहां परिजनों ने हत्या का आरोप लगाया है। तो दो पक्षों में हिंसक झड़प के बाद एक युवक की मौत की पुष्टि की जा चुकी है। घटनास्थल पर पहुंचे एसपी केशव चंद गोस्वामी। मृतक युवक के परिजनों से भी मिले एसपी। तो मृतक युवक के परिजनों से भी एसपी ने मुलाकात की है। खबर हरदोई से आपको बताते चले। साथ ही 5 आरोपियों के खिलाफ अब ये मामला दर्ज किया गया है। तो हिंसक झड़प में एक की मौत की खबर के बाद अब आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। सुरसा थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया गया, जहां दो पक्षों में झड़प के बाद युवक की मौत हो गई है। बहराइच में भारत नेपाल सीमा पर पकड़ी गई चीनी महिला। तो भारत नेपाल सीमा पर चीनी महिला को गिरफ्तार किया गया है। महिला के पास नहीं था कोई भी वैध दस्तावेज, तो महिला के पास से कोई भी वैध दस्तावेज को बरामद नहीं किया गया है। सुरक्षा एजेंसियां महिला से पूछताछ करने में लगातार जुटी हुई है और महिला के पास से कोई भी डॉक्यूमेंट बरामद नहीं किया गया है। अंग्रेजी भाषा न बोल पाने से पूछताछ में परेशानी भी पुलिस को आ रही है। भारत नेपाल सीमा रुपैडिया का ये पूरा मामला बताया गया, जहां पर बिना किसी वैध डॉक्यूमेंट के एक महिला को गिरफ्तार किया गया है और भारत नेपाल सीमा पर यह चीनी महिला पकड़ी गई है। Sanbhal में खनन माफियाओं के हौसले हुए बुलंद। खबर Sanbhal से है, जहां खनन माफियाओं के हौसले बुलंद होते हुए एक बार फिर नजर आए। परमिशन के नाम पर अवैध खनन जारी है। तो परमिशन के नाम पर धड़ल्ले से Sanbhal में अवैध खनन का काला खेल देखने को मिल रहा है। हयात नगर थाना क्षेत्र के मुजफ्फरपुर का यह पूरा मामला बताया गया है, जहां परमिशन के नाम पर अवैध खनन का काला कारोबार जारी है। अधिकारियों के मिलीभगत से लगातार ये खनन का काम देखने को मिल रहा है और खनन माफियाओं के बुलंद हौसले नजर आए हैं। बुलंदशहर में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़ की खबर है। बुलंदशहर में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़ की तस्वीरें भी सामने आई है, जहां मुठभेड़ में गोली लगने से घायल हुआ बदमाश। बैंक मित्र लूटकांड का आरोपी है बदमाश। तो बैंक मित्र लूटकांड के आरोपी से पुलिस की मुठभेड़ हुई है। इस दौरान लुटेरे शैलेंद्र के कब्जे से असलहा पुलिस ने बरामद किया है। तो लुटेरे के कब्जे से पुलिस ने असलहा बरामद किया है। इसके साथ ही संतपुरा चौकी क्षेत्र के पास ये मुठभेड़ हुई है। इस दौरान पुलिस ने बदमाश को गिरफ्तार भी कर लिया है। बदमाश के पास से असलहा बरामद किया गया है।
आज दिनांक 3/12/2023 को सिकंदराबाद पुलिस संतपुरा चौकी के पास नावटा नहर पर एक चेकिंग कर रही थी। इसी चेकिंग के दौरान एक व्यक्ति जाता हुआ दिखाई पड़ा। उसे संदिग्ध मानते हुए उसे रोकने का, उससे पूछताछ करने का प्रयास किया पुलिस द्वारा किया गया। इस प्रयास पर व्यक्ति भागने लगा और पुलिस द्वारा पीछा करने पर उसने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की। आत्मरक्षार्थ पुलिस द्वारा फायरिंग करने पर वह व्यक्ति घायल हुआ। जब उसके पास जाकर उससे पूछताछ की गई तो उसका नाम शैलेंद्र उर्फ शैलू निकला, जो ग्राम पीर बियाबानी का थाना सिकंदराबाद का रहने वाला है। उसे तुरंत तत्काल अस्पताल इलाज के लिए भेजा गया और उससे अन्य पूछताछ की गई। पता चला कि जो औरंगाबाद में घटना हुई थी लूट की, उस घटना में वह शामिल था और वह अपने गांव की तरफ जा रहा था, छुप छुपा के जा रहा था। इससे पूछताछ से अन्य उससे और अन्य आगे पूछताछ की जा रही है और उसे पुलिस सुरक्षा में लेकर के न्यायिक हिरासत में भेजते हुए अन्य वैधानिक कार्रवाई कराई जा रही है।